अब दिखें टेस्ट गवार 24 और वक्त है खबरों का अरीवा शहर में पारमसाला ब्यापारी के साथ हुए लूट कांड का किरकार पुलिस ने परदा अफास कर दिया है शहर की कोटवाली पुलिस ने लूट कांड के मास्टर माइंड को गिरबतार कर लिया है जबकि उसके अन्य साथी अभी भी फरार बताए गया है पगड़ा गया आरोपी नाबालिग लड़की का अपारण वदुसकर्ण के मामले में फरार था जिसने इस मामले में जमानत पाने के लिए इस लूट कांड की खटना को अंजाम दिया इतना ही नहीं आरोपी लूटकान के बाद रिवा से भाग कर सीधा उज्जैन पहुचा जहां उसने महाकाल के दर्सन भी किये पुलिस ने फिलाल आरोपी के कबजे से उसके हिस्से में आई 56,000 रुपियों की रकम के साथ साथ ब्यापारी की लूटी के इस कूटी को बरामत कर लिया है और आज उसे न्याले में पेश कर पुलिस रिमांड के लिए अर्ची लगाई है दरसल ने फिलासा आसीटी कोत्वाली थाना प्रभारी आदित्य परताप सिंग ने किया है थाना प्रभारी ने बताया कि लूटकांड के मामले में धोबिया टंकी निवासी सातिर अपराधी चुन्नो और्प दुरगेश प्रजापती को गरफतार किया गया है इसने अपने साथियों के साथ मिलकर लूटकांड की घटना को अंजाम दिया था बताया जाते अठारा अगस्त वासोख नगर रिवासी पान मसाला ब्यापारी प्रभाकर साहु के साथ दुकांड से घर लोगते वक्त लूट की घटना हुई थी आरोपियों ने ब्यापारी के साथ मार पीट करते हुए उनकी स्कूटी सहित स्कूटी में रखे कैस को लूट लिया था सहर के भीतर हुई लूट की इस घटना के वाग हरकत में आई पुलिस ने स्टिसी टीवी फुटेज और मुखबिर तंतर की मदद से आरोपियों की पहचान की जिसमें से लूट कांड के मास्टर माइंड चुन्नू और फदुर्गेस प्रजापती को गिरबतार किया गया है पुलिस के मदाबित आरोपियों ने लूट के दो दिन पहले ही एक नाबालिक लड़की का अपारण किया और शादी का जहासा देकर दुसकर्म की घटना को अंजाम दिया था आरोपिय ने मामले में दुसकर्म और पासको का अपराण दर्ज होते ही उससे बचने के लिए अपनी जमानत कराने इस लूट की योजना बनाई और सातियों के साथ मिलकर लूट की घटना को अंजाम दिया और रईवा से भाग कर वह जैन पहुँचा जहां उसने महाकाल के दर्ज संधी किये लेकिन साइब इस अपराधी को यह मालूम नहीं था कि भगवान भी अपराधी का साथ नहीं देते और उसके रिवा बाबा पस लोगते ही पुलिस ने उसे गरपतार कर लिया पुलिस में बताया कि आरोपी लगातार जूट बोल कर पुलिस को गुमराह करने का प्रियास कर रहा था जिससे पैसों की बरामद्वी के लिए आज न्याले से रिमांड ली जाएगी और उसके अन्य साथियों के संबंद में भी पूंसनाच कर उनकी तलास की जाएगी बतादेंगे इस पूरे खुलासे में कोटवाले साना प्रभारी वो उनकी टीम की बेहद ही आहें भूंदा रही है प्रभाकर शाहू है जो की धोड़िया टंकी के पास कट्रा रोल है इनका पान मसाले का होल सिल का ब्यापार है और ये रहते हैं असोब कालोनी में जो की पाने टोला के सामने नई बस्ती बस्ती है वहाँ पर उनका घर है प्रति दिन की तरह वो दुनांक 18 तारीक को दुकान बंद करके साड़े दस बजे के आसपास अपने घर जा रहे थे और वो आदत में था कि वो रात में जो ही दिन भर का पैसा होता था विक्री का वो अपना स्कूटर की डिगगी में रखते थे और आगे आगे जाते थे और पीछे पीछे उनका नवकर मोटर साइकल से अलग जाता था उनको घर तक पहुंचाता था और उसके बाद फिर वह पहुंचाने के बाद वापस चला जाता दिना घटना को भी ये अपने घर जा रहे थे साड़े दस बज़े के आसपास तो पाने टोला में जो स्कूल है उसके थोड़ा सा पहले हजारी चौरह के आगे है वहाँ पर थोड़ा सा अंधेरा टाइप का है तो वहाँ पर सामने से दो लोग मोटर साइकल बेड़ा लगा करके अधो एक दो लड़के पीछे से जा करके मार्पीट करके और उनकी स्कूटी लेकर के भाग गये थे और उसम जिसमें की धाई से तीन लाग रुपए माग था और मांकी स्कूटी प्रिश p.17 सीजार की स्क प्रात पंजीवत किया जाकर और तला सुरू की गई सारे सीसी टीवी पुरी रात सीसी टीवी फुटच्य किये गए और उसके बाद लगातार जितने मुख्विर तंथा उनको सक्री किया गया कई अस्थानों पर सीसी टीवी में कुछ लड़के स्कूटी जो दो लड़के लेकर भागे थे केवल वो भागते दिखाई दिये उस आधार पर पूरे सहर में पहचान कराई गई और धुनले हर जगे सीसी टीवी फुटच्य भी धुनले मिले लगातार सक्रीता और पुलिस क है जो पुलाने मुक्विरतों को लगाए गया तो जानकारी मिले की एक चुन्नू नाम का प्राधी है वो उस दिनान को धोगिया टंकी के आसपास उसके बाद फिर हजारी चुरहे के आसपास भी देखा गया थे इस सूचना पर मुक्विरतां सक्री किया गया और उसको एक लाक रुपए इसने जो कि यह पूरा सणें पूरे योजना का सूत धारी है इसी ने लड़कों को इकठा किया था पूरे लड़कों को और करीब तीन-चार दिन से रैकी कर रहा था और कि कितने बज़ें निकलता है यह सारी चीज और उसने प्लान करके और लड़कों को कठा करके अलग-अलग सबको जगह लगा करके और इसमें घटना कारिद किया था और बाकी रासी भी अपने सब अंदोस्तों में जो साथ में घटना किये थे उनमें बाड़ दिया है तो भी ये पकड़ा गया है ये सभी 56,000 नुपए नगर मिला है लेकिन ये लगातार जोट कभी कहीं बताता है कभी कहीं तो लगातार जहां जहां बता रहां वहां वहां तलासी ली जा रही है तो इतनी रास मिली है अभी आज उसको चुकी कल पकड़ा गया है तो आज इसको नैले में पेस करके और रिमान लिया जाकर करके और सेस रासी और सेस आरोपियों के लिए पकड़ा जाएगा, प्रयास किया जाएगा. पकड़ा जाएगा, उसके द्वारा बताया जाएगा, प्रयास कि अपराधी शुन्म, यही उस घटना को भी कारित किया है, तो उसमामले में भी इसको गिपतार किया जाएगा. पहले भी इस ने मार पीट के और चापू चलाने की घटना किया है तो लगबग इस इतके पाज 6-7 अपरा पूर के देगा